दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc ने अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया है। रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, यानी उम्मीद से अच्छा रिजल्ट है। अब ये क्यों कह रहा हूँ मैं, ये इसलिए क्योंकि ऑलरेडी हमने इस रिजल्ट के अंदाज़ा लगाया था, उस अंदाजे से अच्छा रिजल्ट है। हमारे हिसाब से इस बार जो प्रॉफिट है वो करीब 1400 करोड़ के आसपास रह सकता है, उससे भी अच्छा है, तो इसको हम बहुत अच्छा कहते हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जो यूट्यूबर है वो डरा देते लोगों को। बहुत सारे यूट्यूबर जो एक हेडलाइन को देखकर कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 6% का प्रॉफिट कम हो गया, प्रॉफिट कम हो गया, और उससे लोगों को डरा रहे, जबकि हकीकत में रिजल्ट बहुत अच्छा है। इस रिजल्ट को आप अच्छे से समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इस बार का रिजल्ट बेहतर है और उम्मीद से अच्छा है। और इस वजह से भले ही शॉर्ट टर्म में कुछ गिरावट हो, और उसके पीछे दूसरी वजह भी है, उसको भी समझेंगे क्यों बाजार में गिरावट हो सकती है। लेकिन अल्टीमेटली अगर आप देखें तो ये एक मौका बन रहा है आपके लिए खरीदारी का। इस रिजल्ट के बाद हम कह सकते हैं कि एक लंबी रेस और लंबी तेजी के लिए तैयार हो चुका है स्टॉक। तो पूरे रिजल्ट को अच्छे से एनालिस करेंगे, जिससे आपको भी समझ में आएगा कि वाकई इस रिजल्ट के अंदर दम है और आने वाले इसमें तेजी जरूर बनेगी। भले ही शॉर्ट टर्म में यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हावी हो जाए, क्योंकि काफ़ी स्टॉक अच्छा दौड़ चुका है। ऐसे में लोग यहाँ पे अपनी कुछ प्रॉफिट बुकिंग करने की कोशिश तो करेंगे ही करेंगे। हो सकता है कि उसकी वजह से कुछ शॉर्ट टर्म में गिरावट हो, लेकिन एक लॉन्ग टर्म के लिए तेजी के लिए स्टॉक तैयार हो चुका है। तो अच्छे से इन सारी बातों को समझेंगे और अंदर की जो कुछ छुपी बातें उसको भी समझने की कोशिश करेंगे और जानेंगे क्या irfc में एक लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो फ्राइडे को बीएसई सेंसेक्स 65,322 के स्तर पे क्लोजिंग दिया, 365 पॉइंट की गिरावट हुई थी, यानी 0.56% गिरा था बाजार। तो गिरावट तो हुई बाजार में इतनी बड़ी नहीं, लेकिन जो चिंताजनक आंकड़ा निकल कर आया वो है एफआई का। एफआई जो पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से बाजार में फिर से खरीदार बने थे, लग रहा था कि अब बाजार में तेजी का दौर शुरू होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। एफआई ने बहुत भारी बिकवाली कर दी है फ्राइडे के दिन। आप ये देख सकते हो उन्होंने 9,508 रुपीज़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन सामने 12,581 करोड़ की बिकवाली कर दी। और ये जो आंकड़ा निकल के आ रहा है वो है 3,073 करोड़ का, यानी बहुत भारी मात्रा में इस महीने में सबसे ज़्यादा बड़ी बिकवाली कर दी है, जिससे लग रहा है कि बाजार में गिरावट का माहौल अब बन सकता है। और अगर ऐसा होता है, अगर एफआई की बिकवाली शुरू होती है तो हो सकता है कि irfc के अंदर भी कुछ बिकवाली बने, क्योंकि उन्होंने काफ़ी अच्छी खरीदारी के निचले लेवल से वो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे तो irfc का शेयर भी नीचे आ जा सकता है। लेकिन उससे कोई चिंता की बात नहीं। बाजार को जो सपोर्ट मिला वो डीआई की तरफ से। डीआई ने eight thousand eight hundred twenty eight rupees की नई खरीदारी के सामने eight thousand three hundred twenty seven rupees की बिकवाली की है, तो 500 करोड़ का उनकी खरीदारी पॉजिटिव है। तो थोड़ा सपोर्ट मिल रहा है बाजार की तरफ से, लेकिन जो बिकवाली बहुत ज़्यादा है एफआई की तरफ से। अब उनके रुझान के ऊपर सब यहाँ पे इस समय बाजार का माहौल आगे रिएक्ट करता हुआ दिखाई देगा।
irfc की बात करें, स्टॉक की क्लोजिंग 49 के आसपास थी, पॉइंट नाइन वन परसेंट की गिरावट हुई। तो रिजल्ट के पहले लगभग वन परसेंट की गिरावट हुई। लोगों ने प्रॉफिट बुक करना मुनासिब समझा क्योंकि आगे रिजल्ट कैसा होगा। अब रिजल्ट को हम समझते हैं अच्छे से, तो आप ये देख सकते हो कि सेल्स लगातार बढ़ रहा है। आप ये देख सकते हो कि इस बार जो कंपनी ने जो सेल्स बताया वो है six thousand six hundred seventy nine crore का। अब आप देख सकते हो कि पिछले साल कितना सेल्स था कंपनी का, तो five thousand six hundred twenty seven crore का कंपनी का टोटल सेल था। अगर हम बात करें क्वार्टर फोर की, तो सेल्स जो था वो six thousand two hundred thirty six crore के आसपास था। तो बिल्कुल सेल्स बढ़ा, यानी बिजनेस बढ़ रहा है लगातार, चाहे ईयर ऑन बेसिस पे देख लें या क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख लें। और पिछले चार क्वार्टर से लगातार सबसे शानदार सेल्स इस बार कंपनी ने दिखाया है। तो बिजनेस तो बढ़ ही रहा है। जब बिजनेस बढ़ रहा है तो चिंता की क्या बात है, यही तो सबसे बड़ा आंकड़ा चाहिए हमें कि कंपनी का सेल्स बढ़ना चाहिए, और सेल्स लगातार बढ़ रहा है। और ये जो सेल्स है पिछले दो तीन साल में सबसे शानदार इस बार, इसका मतलब यहाँ पे कहीं रुकावट नहीं है बिजनेस में, और इसी आंकड़े से हमें बहुत सारा उत्साह मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अब एक्सपेंसेस भी बढ़े, पिछली बार देख सकते हो 23 करोड़ के आसपास था टोटल, इस बार 29 करोड़ के आसपास। लेकिन यहाँ पे एक अच्छी खबर और है कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले खर्च में कटौती की है। क्वार्टर फोर में इनको 47 करोड़ का था, तो इस हिसाब से इन्होंने जो एक्सपेंसेस बढ़ा है 47 करोड़ के आसपास था पिछले क्वार्टर में, तो इस बार कंपनी ने खर्च में भी कटौती की है, वहाँ से भी इनको बचत हुई है। अब चलते हैं हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की तरफ। इस बार 6,650 करोड़ का टोटल ऑपरेटिंग प्रॉफिट मिला है कंपनी को। पिछले साल सेम क्वार्टर में ये 5,605 करोड़ के आसपास था ऑपरेटिंग प्रॉफिट, और अगर पिछले क्वार्टर की बात करें मार्च क्वार्टर की, तो ये 6,189 करोड़ के आसपास था ऑपरेटिंग प्रॉफिट। तो ये देख सकते हो क्लियरली कि इस बार ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ा है, पिछले साल के मुकाबले भी ज़बरदस्त बढ़ा है, करीब 1000 करोड़ का इसमें आपको एक डिफरेंट दिखाई देगा। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी बहुत ही शानदार तरीके से बढ़ा है। और जो सबसे बड़ी गौर करने वाली बात है कि पिछले साल दो साल में पहली बार ऑपरेटिंग प्रॉफिट बहुत तेज़ी से बढ़ा है, और ये इशारा है कि बिजनेस बहुत शानदार तरीके से बढ़ रहा है। तो ये जो इशारा है कि आप समझ सकते हो कि इस रिजल्ट के अंदर वो सारी पॉजिटिव बातें हैं जो हमें चाहिए, रिजल्ट बेहतर है। इसके अलावा ओपीएम देखते हो कि पिछली बार 100% के आसपास था, इस बार भी 100% के आसपास, मार्च क्वार्टर में 99% के आसपास था। इंटरेस्ट देखे कंपनी का तो 5091 करोड़ के आसपास रहा, पिछले क्वार्टर में ये 4895 करोड़ के आसपास था, और पिछले साल सेम क्वार्टर में 3940 करोड़ के आसपास था। डेप्रिसिएशन देखे तो इस बार 4 करोड़ के आसपास है, और देख सकते हैं कि पिछले साल सेम क्वार्टर में भी 4 करोड़ के आसपास था और पिछले क्वार्टर में 3 करोड़ के आसपास था। अब चलते हैं हम प्रॉफिट बिफोर टैक्स की तरफ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इस बार 1557 करोड़ का टोटल प्रॉफिट रहा है। पिछले साल ये 1662 करोड़ के आसपास था।
और पिछले क्वार्टर की बात करें ये 1328 करोड़ के आसपास था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ईयर ऑन बेसिस पे तो आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कमी दिखाई देगी, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ज़बरदस्त वृद्धि है। अब चलते हैं हम नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की तरफ। तो इस बार कंपनी को 1557 करोड़ का टोटल प्रॉफिट हुआ है। पिछले साल 1662 करोड़ का प्रॉफिट था, लेकिन पिछले क्वार्टर में 1328 करोड़ का प्रॉफिट था। तो ईयर ऑन बेसिस पे प्रॉफिट में कमी आई है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ज़बरदस्त वृद्धि हुई है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो मार्च क्वार्टर के मुकाबले प्रॉफिट में बहुत भारी उछाल है, जहाँ पे 1328 करोड़ का प्रॉफिट था वो पंद्रह करोड़ तक पहुंच गया और हमने अंदाजा लगाया था कि 1400 करोड़ तक प्रॉफिट जाएगा। तो इसको बहुत बेहतर समझते हैं। तो पिछले जब क्वार्टर में अगर 1300 करोड़ के आसपास प्रॉफिट था तब भी स्टॉक बहुत तेज़ी से दौड़ा, तो अब तो जब प्रॉफिट बढ़ चुका है क्वार्टर के मुकाबले तो कहाँ से गिरावट होगी। तो भले ही एक बार लोगों के मन में थोड़ा सा भ्रम स्थापित हो और रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से कुछ बिकवाली हो, थोड़ा सा स्टॉक नीचे जरूर आएगा, लेकिन जो बड़े इन्वेस्टर वो यहाँ पे बिकवाली बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि रिजल्ट के अंदर बहुत सारी पॉजिटिव बातें हैं। ईपीएस देख लो 1.27 रुपीज़ था पिछले साल सेम क्वार्टर में, इस बार 1.19 रुपीज़ के आसपास है, लेकिन क्वार्टर फोर में ये 1.02 रुपीज़ के आसपास था। तो इस हिसाब से देख दो काफ़ी बेहतर परिणाम है। अब एक आंकड़े को देखकर आपको इसमें बिल्कुल नहीं डरना है, इसका आप परफॉर्मेंस देखें पिछले कई सालों से लगातार ग्राफ बढ़ रहा है, कहीं कोई कमी नहीं है। आप देख लो 2019 में जहाँ पे 11,132 रुपीज़ का टोटल इनका रिवेन्यू था, वो 2023 में बढ़ के 23,892 रुपीज़ तक पहुँच गया है। और किसी साल आपको ये ग्राफ में कमी होती हुई दिखाई नहीं, ये लगातार बढ़ता जा रहा है और यही बिजनेस की इसकी ताकत है। अब इसके प्रॉफिट को भी देखें तो आपको एक इसी तरह से आंकड़े दिखाई देंगे। 2019 में जहाँ पे 2255 रुपीज़ का प्रॉफिट था, वो 2023 तक बढ़ के 6337 रुपीज़ तक पहुंच गया। एक तरफा बढ़ रहा है प्रॉफिट, और इसीलिए आपको बिल्कुल इसमें डरना नहीं है इन आंकड़ों को देखकर। अब यहाँ पे कंपनी के कैश फ्लो की बात करें तो यहाँ पे आप देख लो इस बार 85,699 मिलियन रुपीज़ कंपनी में कैश फ्लो है। पिछले क्वार्टर में ये 8,909 मिलियन रुपीज़ के आसपास था, लेकिन अगर हम पिछले साल सेम क्वार्टर की बात करें तो करीब two lakh eighty five thousand eight hundred thirty eight million rupees negative था, यानी कंपनी के पास कैश फ्लो बिल्कुल नहीं था। तो इस बार कंपनी के पास कैश फ्लो भी है, हाथ में कैश है, तो ये भी एक बड़ा प्लस पॉइंट है। अब कंपनी के लाइबिलिटीज़ की बात करें, करीब देख सकते हो कि forty four lakh nine hundred fifteen million rupees की इस बार लाइबिलिटीज़ है। पिछले साल सेम क्वार्टर की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो कि forty four lakh fifty six thousand seven hundred sixty four million rupees की लाइबिलिटीज़ थी। तो ईयर ऑन बेसिस पे आपको लाइबिलिटीज़ भी कम होती हुई दिखाई देगी। यहाँ पे पिछले क्वार्टर की बात करें तो देख सकते हो कि forty lakh eighty three thousand two hundred sixty two million rupees के आसपास तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे लाइबिलिटीज़ बढ़ी है, लेकिन ईयर ऑन बेसिस पे लाइबिलिटीज़ भी कम हुई है। इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात है कि कंपनी की जो रेटिंग है, जो बोरोइंग रेटिंग, वो काफ़ी शानदार है। चाहे क्रिसिल हो, इकरा हो या केयर रेटिंग हो, सबने जो रेटिंग है वो ट्रिपल ए स्टेबल की दी हुई है, कहीं कोई बदलाव नहीं है, वो लगातार बनी हुई है। तो आप समझ सकते हो कि सारी की सारी रेटिंग एजेंसी अब बहुत ही बेहतर रेटिंग दे रही है, जिससे बात समझ में आ रही है कि जो भी इन्होंने फंड लिया है वो सारा का सारा सुरक्षित है और इसके पीछे वजह भी है कि इसकी गारंटी भी सरकार लेती है। तो ये आंकड़ा भी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है।
यहाँ पे एक बड़ा फैसला और लिया गया है, चीफ रिस्क ऑफिसर के जो टेन्योर था उसको बढ़ा दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो सीआरओ का जो पीरियड था, कार्यकाल, वो खत्म हो रहा था, तो उसको एक साल के लिए फिर से बढ़ा दिया गया, यानी पंद्रह नौ दो हज़ार तेईस से लेके चौदह नौ दो हज़ार चौबीस कर दिया गया, एक साल के लिए उनको एक्सटेंशन दिया गया है। तो ये बड़ा फैसला भी लिया गया है। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि रिजल्ट बहुत ही बेहतर निकल कर आया है। आप सबसे बड़ी बात इसके फंडामेंटल देखें तो बहुत ही बेहतर दिखाई दे रहे हैं। मार्केट के अब लगातार बढ़ते हुए sixty three thousand nine hundred fifty seven crore के आसपास पहुंच गया। एक समय इसका मार्केट का फिफ्टी थाउजेंड करोड़ से भी नीचे था। करंट प्राइस इसकी फोर्टी एट पॉइंट नाइन जीरो की है, ट्वेंटी रुपीज़ इसका फिफ्टी टू वीक का लो और फिफ्टी टू इसका फिफ्टी टू वीक का हाई है। तो आप ये देख ही सकते हो कि स्टॉक इस समय ऊपर की प्राइस की तरफ है और बेहतर परिणाम दे चुका है। स्टॉक का पी टेन पॉइंट थ्री परसेंट है, बुक वैल्यू इसकी थर्टी सिक्स रुपीज़ की है। डिविडेंड इसने वन पॉइंट सिक्स फोर परसेंट दिया है और ये डिविडेंड बहुत ही बेहतर है, लगातार अच्छा डिविडेंड दे रही है कंपनी। सारी पीयूसी कंपनियां बहुत अच्छा डिविडेंड देती है। आर ओ सी five point three two percent है और इसका आर ओ ई फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट है, फेस वैल्यू टेन है। तो फंडामेंटल बहुत अच्छे है और रिजल्ट भी बेहतर है। एक आंकड़े को देखकर आपको डरना नहीं है, कई लोग आपको डरा रहे हैं लेकिन आपको बिल्कुल नहीं डरना है। एक बार थोड़ी सी उस माहौल की वजह से गिरावट हो सकती है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टॉक दौड़ चुका है, प्रॉफिट बुकिंग हावी हो सकती है और दूसरी तरफ एफआई की तरफ से हैवी बिकवाली का भी माहौल बन रहा है। लेकिन बिल्कुल जितना डिप में मिले ये मौका है आपके लिए खरीदारी का, इसमें बने रहे, ये आने वाले समय आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.